भारत नेपाल के बीच बनते बिगड़त रिष्टे ओली ने दिया मित्रवत संभंध बनाई रखने का संकेत नेपाल भारत का निकर्तम पड़ोसी है दोनों देशों के बीच सही माइने में रोटी बेटी के संभंध है सेक्ड़ों वर्षों से नेपाल के लोग बिना किसी रोक टोक के भारत में आते रहते हैं और भारत के लोग भी नेपाल जाते रही है परंतु एक बात तो माननी ही होगी कि चीन को नेपाल और भारत की दोस्ती सुहाती नहीं है चीन हर तरह से उन सभी देशों को निरंतर रुकसाता है जो भारत के निकट है हाली घटनाउस से ऐसा लगता है कि चीन नेपल को बहुत भड़काया है जिस कारण नेपल एक तरह से चीन के गोद में बैठ गया है हाल में नेपाल के प्रधानमंतरी के पी शर्मा ओली ने भारत के खिलाव बहुत दूप रचार kiya है सबसे बड़ी बात यह है कि भारति बू भाग में सत्र एक बड़े चेत्र को ओली ने नेपाल का होने का दावा किया यह सरासर गलत है भारत ने इसका कड़ा विरोध किया इतना ही नहीं चीन के बहकावे में आकर ओली ने अपने नए नक्षे को नेपाल के संसर में भी पास करा लिया है और नेपाल के राश्चपती के मन्जूरी भी दिला दी है उस समय भारत ने खून का घूट पी कर यह सब परदाश कर लिया परंतु यह भी कह दिया कि देर सबेर समस्या का समाधान होना निश्चत है